हेलो फ्रेंड्स, मैं रंजीत GS AAJTAK में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आप में से कई दोस्तों ने कमेंट किया था कि सर panchayati raj पदाधिकारी के बारे में विस्तार से बताइए। तो आज मैं panchayati raj पदाधिकारी के जो पद छियासठवीं bpsc में दिया गया है उसकी पोस्टिंग फैसिलिटीज़ क्या-क्या मिलते हैं, उनकी salary कितनी मिलती है, उनका work profile क्या है और promotion के क्या स्कोप है, इन सभी के बारे में मैं पूरे विस्तार से इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो ये वीडियो काफ़ी नॉलेजफुल होने वाला है, इस वीडियो को अंत तक देखें। हमारे चैनल पर नया आया है तो इसे सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं ताकि जो भी वीडियो बनाए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। साथ ही दोस्तों, आप चाहे तो हमारे चैनल की मेंबरशिप ले सकते हैं। मेंबरशिप से आपको कई सुविधाएं प्राप्त हो जाएंगी। तो चलिए जानते हैं हम लोग प्रखंड विकास पदाधिकारी अर्थात bpro के बारे में पूरे विस्तार से। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं प्रखंड पंचायती राज पदाधिकारी अर्थात bpro, bpro के पोस्टिंग के संबंध में। तो bpro की पोस्टिंग panchayati raj विभाग के अंतर्गत प्रखंड स्तर पर किया जाता है, ठीक है। तो ये अपना योगदान panchayati raj विभाग में देते हैं और इनका कार्यस्थल जो होता है वो प्रखंड होता है। प्रखंड में ही अपने सारे कार्यों का संचालन करते हैं panchayati raj विभाग के अंतर्गत। और अब हम बात करते हैं सुविधाओं की, तो क्या-क्या सुविधाएं इनको दी जाती है। तो सुविधाओं की जहां तक बात करें तो इनको आवास की सुविधाएं मिलती है, मतलब इनको पंचायत प्रखंड स्तर पर घर मिलता है। गाड़ी की सुविधाएं भी मिलती है पंचायत में निरीक्षण करने से लेकर, चूँकि इनका जो वर्क होता है वो सुपरविजन टाइप का वर्क होता है और सुपरविजन टाइप का और इंस्पेक्टिंग टाइप का वर्क होने के कारण इनको पंचायतों में भ्रमण करना पड़ता है, तो गाड़ी की सुविधाएं भी मिलती है। बिजली बिल का भुगतान इनका जो होता है वो सरकार ही करती है। फ़ोन बिल का भी भुगतान सरकार ही करती है। इनको प्यून भी मिलते हैं। साथ ही समय समय पर बिहार सरकार जो इनको फैसिलिटीज़ देते हैं उन सारी सुविधाओं इनको मिलते रहते हैं। तो सुविधाओं के मामले में ये काफ़ी अच्छा पद है। अब हम लोग बात कर लेते हैं salary की, चूँकि बहुत सारे स्टूडेंट की सबसे पहली डिमांड होती है कि salary कितनी मिलेगी। तो salary की जहाँ तक बात करें तो सातवें पे कमीशन के अनुसार, सातवें पे कमीशन के अनुसार इनकी बेसिक salary चौवालीस हज़ार नौ सौ हो जाएगी, अर्थात सिक्स पे में आपको ये छियालीस सौ ग्रेड पे के अंतर्गत आएंगे। इसके अतिरिक्त आपको डियरनेस अलाउंस, मेडिकल अलाउंस के अलावा अदर अलाउंस जो गवर्नमेंट फिक्स करती है आपके लिए, वो सभी अलाउंस आपको मिलती है। इस प्रकार से अगर देखें तो आपको इन हैंड की बात करेंगे अभी के परिप्रेक्ष्य में, तो इन हैंड आपको लगभग 55,000 वेतन आ जाएगा इन हैंड की बात करें तो। तो इस प्रकार से salary भी काफ़ी अच्छी खासी मिलती है, तो ये काफ़ी अच्छा पद है salary के मामले में भी। अब हम लोग बात करते हैं इनके work profile का। तो सबसे पहले हम लोग जान लें कि इनका वर्क क्या है। तो इनका काम है सुपरविजन करना, ठीक है, सुपरविजन करना और इंस्पेक्टिंग करना।
तो सुपरविजर सुपरवाइजर टाइप का इनका वर्क है। पंचायत के जो भी विकास कार्य होते हैं, जो भी योजनाएं होता है, उनका सुपरविजन इनके द्वारा किया जाता है और साथ ही सुपरविजन करने के पश्चात ये अपने वरीय पदाधिकारी को रिपोर्टिंग करते हैं। जो भी योजनाएं पंचायत में चलाई जाती है उसका ये सुपरविजन के साथ साथ रिपोर्टिंग का काम करते हैं। तो इस प्रकार ये कैसे काम करते हैं ये आप डायग्राम से इसको समझिए। जैसे प्रखंड स्तर पर bpro होते हैं, bpro मतलब प्रखंड प्रखंड पंचायती राज पदाधिकारी, ठीक है। तो प्रखंड पंचायती राज पदाधिकारी का जो प्रखंड में मुखिया होता है वो बीडीओ होते हैं, ठीक है। और जिला में इनका मुखिया जो होता है वो dpro होता है। जिला में इनकी मुखिया कौन होता है? dpro. और प्रखंड में इनका मुखिया होता है, क्योंकि अगर हम प्रशासनिक स्तर पर बात करें तो प्रशासनिक स्तर पर डीएम जो होता है वो जिला का हेड होता है और अनुमंडल में हेड होता है प्रशासनिक अधिकारी के रूप में एसडीएम। उसी तरह प्रखंड स्तर पर प्रशासनिक अधिकारी के रूप में हेड जो होता है वो बीडीओ होता है। तो ये अपना सुपरविजन के कार्य करने के बाद जो रिपोर्टिंग होता है ये बीडीओ को भी रिपोर्टिंग करते हैं और डायरेक्ट रूप से ये dpro को भी रिपोर्टिंग करते हैं। तो अगर ये बीडीओ को रिपोर्टिंग करेंगे तो बीडीओ एसडीएम को रिपोर्टिंग करेगा अनुमंडल में और अनुमंडल से ये जिला में रिपोर्टिंग होकर जाएगा डीएम के पास। अगर ये डायरेक्ट रूप से dpro को करते हैं, मतलब जो जिला panchayati raj पदाधिकारी हैं उनको डायरेक्ट करते हैं, तो ये डायरेक्ट रिपोर्टिंग करते हैं डीएम को। तो इस प्रकार से ये रिपोर्टिंग का एक चेन है, इसी चेन के अनुसार ये अपना रिपोर्टिंग करते हैं, अपने कार्यों का संचालन करते हैं। तो इस प्रकार से देखा जाए तो इनका कार्य भी काफ़ी चुनौतीपूर्ण और काफ़ी ग्लैमरस वाला वर्क है, क्योंकि पंचायत में इनकी काफ़ी इज्जत मान सम्मान होती है। पहले जो इनका जो पद था, अभी भी ये जो प्रमोशन वाला पद था और इन पंचायत सचिव को प्रमोट करके पहले bpro बनाया जाता था। तो अब क्या हुआ कि bpro जो है वो डायरेक्ट रूप से भी आएंगे और प्रमोशन से भी होगा, दोनों तरीके से होंगे। पहले bpro का जो बहाली होता था वो CGL के द्वारा लिया जाता था, BSSC इसका एग्जाम लेते थी, BSSC CGL ग्रेजुएट लेवल जो एग्जाम होती थी उसी के अंतर्गत ये पहले बहाल होता था और लेवल सेवन के अंतर्गत पहले इनको लेवल सिक्स का वेतन मिलता था जब BSSC के द्वारा बहाली होती थी। लेकिन अब bpsc के द्वारा जब बहाली होने लगी है तो इनको लेवल सेवन के अंतर्गत यानी, यानी कि छियालीस सौ ग्रेड पे के अंतर्गत लाया गया है। तो इस प्रकार से देखा जाए तो इनका वर्क प्रोफाइल भी काफ़ी अच्छा खासा है और अच्छे चार्मिंग वाले जॉब हैं। तो अब हम लोग बात कर लेते हैं प्रमोशन की। तो प्रमोशन का क्या स्कोप है? तो प्रखंड पंचायती राज पदाधिकारी जो होते हैं, एक्चुअली पहला अगर देखा जाए तो पंचायत सचिव जो होता है वो पंचायत सचिव पहले प्रमोट होकर बनते थे प्रखंड पंचायती राज पदाधिकारी, लेकिन अब पंचायत सचिव प्रमोशन के साथ साथ अब डायरेक्ट बहाली भी होने लगे, तो प्रमोशन से भी ये panchayati raj पदाधिकारी बनते हैं पंचायत सचिव लोग, और उसके बाद अब डायरेक्ट बहाली आ गया लेवल सेवन के अंतर्गत। तो ये प्रखंड पंचायती राज पदाधिकारी जो है, इनका पहला जो प्रमोशन होता है वो लेक्चरर के पद पर होता है। और ये लेक्चरर कहाँ होते हैं? जिला panchayati raj प्रशिक्षण संस्थान होता है, वहाँ ये प्रशिक्षण कार्य को देखते हैं, प्रशिक्षण देते हैं। panchayati raj विभाग के जितने भी मुखिया वगैरह होते हैं जिनका प्रशिक्षण देता है, समय समय पर जो वार्ड मेंबर वगैरह होते हैं उनका प्रशिक्षण में लेक्चरर का काम करते हैं ये, मतलब पहला प्रमोशन लेक्चरर के रूप में होता है। उसके बाद दूसरा प्रमोशन की बात करें तो लेक्चरर के बाद ये dpro बन जाते हैं, मतलब जिला panchayati raj पदाधिकारी बन जाते हैं। मतलब अच्छा स्कोप है आपको प्रमोशन का। तो dpro बन जाने के बाद इनकी काफ़ी मतलब जिला में ये काफ़ी अच्छा वर्क करते हैं। जिला में panchayati raj विभाग का सारा हेड यही होते हैं। तो जिला स्तर पर ये dpro बन जाते हैं, डिस्ट्रिक्ट panchayati raj officer. उसके बाद इनका जो आगे का प्रमोशन होता है वो होता है प्रिंसिपल के पद पर, ठीक है। और प्रिंसिपल कहाँ होते हैं? जिला panchayati raj प्रशिक्षण संस्थान, मतलब जिस संस्थान में प्रशिक्षण दिया जाता है पंचायत के प्रतिनिधियों को, वहीं पे इनको अब प्रिंसिपल बना दिया जाता है। पहले लेक्चरर बनाया गया, उसके बाद प्रिंसिपल बनाया गया। तो इस प्रकार से प्रमोशन का स्कोप भी काफ़ी अच्छा खासा है। और ये जॉब जो है वो काफ़ी शांतिपूर्ण जॉब है, इसमें ज़्यादा भागदौड़ वाली जॉब नहीं है। तो जो लोग अगर चाहते हैं कि शांति रूप से जॉब अपना करे तो काफ़ी अच्छा स्कोप है इसमें और काफ़ी अच्छा जॉब भी है। तो इस प्रकार से आप देखेंगे तो panchayati raj पदाधिकारी का पद काफ़ी अच्छा पद है। दोस्तों डेफिनेट रूप से हमें पूरी उम्मीद है कि ये panchayati raj पदाधिकारी के सभी पहलुओं को आप समझ गए होंगे। अगर panchayati raj पदाधिकारी के बारे में अच्छी तरह जान गए हैं तो डेफिनेट रूप से अगर अभी तक आपने हमारे सब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कीजिए और साथ ही दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी इस वीडियो का लाभ मिल सके। तो फिर आज के लिए इतना ही, फिर हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।